हे गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और आज हम लोग यहाँ पर बात करने वाले हैं crypto tax को लेकर के, साथ ही साथ monero कॉइन के बारे में, उसके बाद dojoswap का वी टू के बारे में। तो इन तीन चीज़ों के बारे में आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे crypto tax से। और crypto tax से रिलेटेड जहाँ तक बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसा कि आपने पिछले दिनों देखा कि इंडिया में जो crypto tax है कितना ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है और कितना ज़्यादा टफ है एक यूज़र्स के लिए, कि वहाँ पर आप देखोगे कि थर्टी परसेंट का फ्लैट टैक्स के साथ में वन परसेंट टी डी एस, जो कि काफ़ी ज़्यादा टैक्स हो जाता है, जिसके वजह से आप इसका रिजल्ट आप यहाँ पर देखोगे तो आपको साफ-साफ पता चलेगा कि crypto tax इतना ज़्यादा लगाने की वजह से यहाँ पर देखोगे कि तो जो एक्सचेंजेज है, इंडियन एक्सचेंजेज है, वहाँ पर जो वॉल्यूम है, ट्रांजैक्शंस वॉल्यूम, वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गया है। ठीक है, आप यहाँ पर आप इस तरह से देख सकते हो कि जो एक अप्रैल से अफेक्टेड हुआ था वो कुछ हद तक क्रिप्टो एक्सचेंजेस को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर रुला करके रखा है और वो काफ़ी ज़्यादा पैनिक सिचुएशन में है। सो, ये अपडेट है crypto tax इंडिया को लेकर के, और वही हम लोग crypto tax Indonesia के बारे में बातें करेंगे, लेकिन इससे पहले हम लोग यहाँ पर समझेंगे shinja के बारे में। shinja, जैसा कि आप सभी को पता है इसकी shinja आए दिन कुछ ना कुछ यूटिलिटीज़ लेकर के आ रही है और ये काफ़ी अच्छा बात है shinja के लिए, क्योंकि इसी सब यूटिलिटीज़ के वजह से ही shinja के प्रति लोगों का जो ट्रस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा बिल्ड हो जाता है और लोगों को लगता है कि बिल्कुल ही एक अच्छा प्रोजेक्ट है और डेफिनेटली ये कुछ उसी तरीके से यहाँ पर भी काम कर रही है। तो कम्युनिटी के एज पर जो डिमांड था कि dojoswap का version 2 आना चाहिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने dojoswap का we to भी कुछ इस तरीके से इनका टीज़र यहाँ पर दिया है। आप देख पाओगे कि when the community ask developers the devs deliver. So ये बहुत अच्छी बात है कि कम्युनिटी ने पूछा और इन्होंने डिलीवर किया। सो, यहाँ पर आप इस इंटरफेस को देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग लग रहा है और काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीन यूआई के साथ में यहाँ पर आएगा और बहुत सारे यहाँ पर चार्ट भी आपको देखने को मिल जाएगा शिबनोबी की तरफ से। तो अभी तक जो dojoswap था और dojoswap v2, ये एक नया इम्प्लीमेंटेशन लग रहा है जहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा चार्ट एंड ऑल। सो ये सारी चीज़ें आपको एक मोबाइल ऐप पर भी देखने को मिलेगा जिस तरह से यहाँ पर लग रहा है। वहीं बात करेगा इस Indonesia में जो टैक्स जो क्रिप्टो के ऊपर लगाया जा रहा है वो सिर्फ zero point one percent levied starting in May. So मई से जो ये crypto tax लगने वाला है सिर्फ 0.1%, उसके साथ ही साथ यहाँ पर इनकम टैक्स भी लिया जाएगा। बट यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप अगर इन्हें यहाँ पर आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि डायरेक्टर ऑफ टैक्स रेगुलेशन ने यहाँ पर साफ बताया कि the right 0.1 P P H and 0.1% VAT for crypto, all of which are final. और ये इनका फाइनल है one zero point one percent P P H and zero point one percent जो है यहाँ पर वैट लगाया जाएगा। सो, उन्होंने ये भी कहा है कि ये जो इम्पोज होगा वो मई फर्स्ट यानी कि 1 मई से ये सारी चीज़ें इम्प्लीमेंटेशन कर दिए जाएंगे जो भी है।
और यहाँ पर एक चीज़ आप और देख सकते हैं कि इन्होंने इसे करेंसी का नाम नहीं दिया है, ठीक है, they are not a currency, यानी कि क्रिप्टो को इन्होंने कोई करेंसी मानने से मना कर दिया है, जैसा कि इंडिया में भी हुआ है कि करेंसी मानने से मना कर रहे हैं बट टैक्स लेंगे। तो इसी तरीके से यहाँ पर भी परचेज के लिए यहाँ पर लोगों को टैक्स देना पड़ेगा 0.1%। और मेरे हिसाब से ये काफ़ी अच्छा टैक्स है। अगर इंडिया के टैक्स को आप देखोगे तो इंडिया में टैक्स बहुत ज़्यादा हेवी है, जिसके वजह से लोगों को भी नुकसान हो रहा है और क्रिप्टो एक्सचेंजेस को भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो रहा है यहाँ पर। तो ये था शिबनोबी एंड जो cryptocurrency से रिलेटेड न्यूज़ था उससे। और अगर हम लोग monero के बारे में बात करें तो monero गाइस यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक दिन में आपको पंप देखने को मिला है। जो आप यहाँ पर स्टार्टिंग अगर आप देखोगे तो 113 डॉलर पे था। सो ये अभी यहाँ पर बढ़ करके 227 डॉलर तक पहुँच गया है monero, जो कि काफ़ी अच्छा बात है। और मेरे हिसाब से लग रहा है कि monero के अंदर इतना पोटेंशियल है कि ये वापस अपने ऑल टाइम हाई को टच ज़रूर कर सकता है। एंड गाइज monero के बारे में कुछ अगर अपडेट देखेंगे तो आपको कुछ इस तरह से यहाँ पता चल जाएगा कि तीन महीने पहले जो इसका प्राइस था वो अराउंड टू 208 डॉलर के आसपास था, और एक महीना पहले जो प्राइस था monero का वो 158.82 डॉलर तक था, और एक सप्ताह पहले जो था वो 192 डॉलर के आसपास में था। लेकिन अभी जो करंट प्राइस आप देख रहे हैं वो करंट प्राइस काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग यहाँ पर निकल करके आ रहा है monero के तरफ से, वो है 225 डॉलर का। और ये ग्रोथ आपको बता देगा कि किस तरीके से यहाँ पर पंप आपको देखने को मिला है एक्सएमआर में। सो कई ज़्यादा जो लोग होते हैं वो monero पे काफ़ी ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं। रीज़न है कि ये काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं कि एनोनिमस प्रोजेक्ट है और इसी वजह से यहाँ पर लोगों का ट्रस्ट भी इसके प्रति है। कई लोगों का कहना है कि ये गैम्बलिंग एंड ऑल सारी चीज़ों के लिए, मनी लॉन्ड्रिंग के लिए यूज़ होता है monero. देखने वाली बात होगी गाइस कि अपने ये ऑल टाइम हाई को टच कर पाता है या नहीं। सो ये अपडेट था shinja से रिलेटेड, monero से रिलेटेड एंड जो crypto tax लगाया गया उससे रिलेटेड में। आपको क्या लगता है गाइस इन तीनों चीज़ों के बारे में? आप अपने राय और ओपिनियन आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and bye bye.